नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे में नायरा आपके साथ। सोनू और उनके पिता अगम समझ गए थे कि संगीत के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए मुंबई का रुख करना होगा। जब वे साल 1991 में मुंबई पहुंचे तो सोनू को किसी ने काम नहीं दिया। वे दिन भर म्यूजिक कंपोजर्स के घरों के चक्कर लगाते रहते थे। उन्हें यह भी कहा गया कि उनकी आवाज़ में काफ़ी वैरायटी है, इसे कंट्रोल करना पड़ेगा। हालांकि आगे चलकर आवाज़ की यही चीज़ उनके लिए मजबूती बनी। इसके बाद सोनू को बड़ी मुश्किल से फिल्म जन्म का एक गाना मिला, लेकिन फिर यह फिल्म रिलीज ही नहीं हो पाई। सोनू को टी सीरीज के मालिक गुलशन कुमार ने एल्बम रफ़ी की यादें में गाने का चांस दिया। सोनू ने बतौर प्लेबैक सिंगर एल्बम में गाना गाया और वे रातों रात सुपर हिट हो गए। सोनू स्टेज शोज के दौरान भी रफ़ी साहब के गाने ही गाया करते थे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv पे।